सभी जीव जंतु अनगिनत कोशिकाओं से बने होते हैं। इसका मतलब कोशिका हर जीव जंतु की सकारात्मक और कार्यात्मक इकाई है। यदि सभी जीव जंतु कोशिकाओं से बने हैं तो इसका मतलब हमारा शरीर भी अनगिनत कोशिकाओं से बना है? हाँ या नहीं? हाँ, लेकिन क्या हम इन कोशिकाओं को ऐसे ही देख सकते हैं? नहीं, क्योंकि ये कोशिकाएँ बहुत ही छोटी होती हैं और ऐसे ही आँखों से हम इन्हें नहीं देख सकते। तो हम इन कोशिकाओं को कैसे देख सकते हैं? कैसे अध्ययन कर सकते हैं इन कोशिकाओं का? हम इन कोशिकाओं को सूक्ष्मदर्शी अर्थात माइक्रोस्कोप के द्वारा देख सकते हैं। क्या आप जानना चाहेंगे कि माइक्रोस्कोप कैसे काम करता है? आप सबने मैग्नीफाइंग ग्लास तो देखा ही होगा। जब भी हम मैग्नीफाइंग ग्लास या आवर्धक लेंस के द्वारा किसी भी वस्तु को देखते हैं तो वह हमें बड़ी दिखाई पड़ती है। देखिए, इस प्याज के टुकड़े में अंदर की झिल्ली कितनी साफ दिखाई दे रही है। इसी तरह सूक्ष्मदर्शी भी हमको मदद करता है कोशिकाओं को बड़ा देखने में और उनका आसानी से अध्ययन करने में। तो आज हम PYAJ KI JHILLI की अस्थाई आरोपण बनाकर उसकी कोशिकाओं का अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं कि यह अस्थाई आरोपण बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता है। हमें चाहिए एक प्याज। इस प्याज के छोटे-छोटे टुकड़े कर कर काट कर पानी में रख लें। वॉच ग्लास, स्लाइड, ध्यान दें कि स्लाइड साफ हो। स्लाइड को पकड़ते समय इस बात का ध्यान रखें कि आप उसे किनारों से ही पकड़ें। PYAJ KI JHILLI निकालने के लिए फोर्सेप और ब्रश, ड्रॉपर, एक बीकर में थोड़ा सा पानी, इन कोशिकाओं को अध्ययन करने के लिए और इन्हें ध्यान से देखने के लिए हमें अभिरंजक की आवश्यकता होती है। इस प्रयोग में हम जिस अभिरंजक का प्रयोग करेंगे वह है सैफ्रनिन। सैफ्रनिन अभिरंजक पौधों की झिल्ली की बाह्य त्वचा को रंगता है। पौधों की झिल्ली की बाह्य त्वचा जो सेलुलोज से बनी होती है, यह अभिरंजक उसे गुलाबी या लाल रंग देता है। स्लाइड पर कवर करने के लिए कवर स्लिप। आइए अब देखते हैं कि कैसे हम ये अस्थायी आरोपण बना सकते हैं। सबसे पहले एक वॉच ग्लास लीजिए। उस वॉच ग्लास में हमें एक बूंद पानी और एक बूंद सैफ्रनाइन अभिरंजक मिलाकर रखना है। ध्यान रखिए कि जो ड्रॉपर आप पानी के लिए इस्तेमाल करें, वह ड्रॉपर आप अभिरंजक के लिए इस्तेमाल ना करें, अर्थात दोनों के लिए अलग-अलग ड्रॉपर इस्तेमाल करें। अब प्याज का एक टुकड़ा लीजिए और उसकी अंदरूनी त्वचा से फॉर्सेप की मदद से झिल्ली निकाल लें। अब इस झिल्ली को इस वॉच ग्लास में, जिसमें अभिरंजक और पानी है, डाल लें। ध्यान दें कि यह झिल्ली मुड़े नहीं। अब इसे एक से दो मिनट के लिए इसी तरह रख दें। अब एक साफ स्लाइड लें और उसके बीचों बीच एक बूंद पानी डाल लें। अब ब्रश की मदद से इस अभिरंजक से रंगी हुई झिल्ली को स्लाइड पर डाल लें। ध्यान दें कि यह झिल्ली मुड़े नहीं। अब हम अपनी स्लाइड पर कवर स्लिप रखेंगे। कवर स्लिप को भी किनारों से पकड़ें और ध्यान से हम इस पर कवर स्लिप रखेंगे और डाइसेक्टिंग नीडल की मदद से धीरे-धीरे इस झिल्ली पर रख दें।
ध्यान दें, कवर स्लिप रखते समय स्लाइड में वायु बुलबुले ना आए। स्लाइड के आसपास अतिरिक्त स्टेन व पानी को साफ कर लें। अब हमारा PYAJ KI JHILLI का अस्थायी आरोपण तैयार है। आइए अब इस स्लाइड का अध्ययन हम सूक्ष्मदर्शी में करते हैं। सूक्ष्मदर्शी को लाइट की तरफ रखकर इस स्लाइड को, इस अस्थायी आरोपण को जब हम सूक्ष्मदर्शी में देखेंगे तो हमें क्या दिखेगा। सूक्ष्मदर्शी में इस स्लाइड को देखने पर हमें पता चलता है कि पादप की कोशिकाएं आयताकार होती हैं। पादप की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति होती है जो सेलुलोज से बनी होती है, अर्थात सेल वॉल। पादप कोशिकाओं में एक केंद्रक होता है, अर्थात न्यूक्लियस, जो मध्य में ना होकर एक तरफ होता है तथा इनमें कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म दिखता है। हमें ये कैसे पता चलेगा कि यह कोशिकाएं पादप की हैं? पादप कोशिकाएं आयताकार आकार की होती हैं और इनमें केंद्रक एक तरफ को होता है तथा इनमें अंतर कोशिकाएं अवकाश नहीं होता। तो आज हमने PYAJ KI JHILLI में कोशिकाओं का अध्ययन किया, उनका अस्थायी आरोपण बनाकर। हम आशा करते हैं कि आपने सीख लिया होगा कि PYAJ KI JHILLI का अस्थायी आरोपण किस तरह से तैयार किया जा सकता है और उनकी कोशिकाओं का अध्ययन किस प्रकार से किया जाना चाहिए। इस प्रयोग के लिए हम PYAJ KI JHILLI का ही इस्तेमाल क्यों करते हैं? क्योंकि प्याज की तुलना में अन्य पौधों की झिल्ली कठिनाई से निकलती है, जबकि PYAJ KI JHILLI हम आसानी से निकाल सकते हैं।